अभी हम सांस के क्रिया इससे बीपी का क्या रिलेशन है अलकलाइन का और एसिड का ठीक है सारे लोग ऐसे कीजिए हाथ अपने आगे इस पतार अभी ऐसे मूँ को लेंगे और अंदर से हवा मारिये थंडी आ रही है करम आ रही है अभी देखिए इस पतार दरेंगे ऐसे तो क्या हूगा बीपी जिसका लो रहता है उसका बीपी नवर्मल आएगा ठीक है और अगर हम गरमर सांस नकालेगे गरम तो बीपी हाई जिसका रहता है वो दुनिया का सभसे वैस तरीक अगे यह निरो तरफी नहीं खुजाए इसको पाजार आरहों लाखों पेशेंट्स पर इसकी हमारे परमपुज गुरु जी ने हजारों लागों पेशंटों के उपर हमारे परमपुज गुरु जी ने इसकी खोज करी है उन्होंने पाया कि अगर हम ठंडी सांस छोड़ रहे हैं तो लोग वीपी वाला व्यक्ति ठीक हो जाता है वीपी उसका तुरंद नॉर्म कर सकते हैं बीस बार लाश्ट जादा नहीं अगर आपको लगते हैं कि अगर हम ज्यादा कर रहे हैं ज्यादा कर रहे है तो इन सानलता है अगर में घ्रम सांस निकाल रहा हैं तो alkaline निकल रहा है alkaline और acid दीको दुनिया भगवान अरद नारेशर देख़ाते हैं सभी ने अरद नारेशर क्या है ऑधी कली और अधी white तिक है अधी कली और अधी सफेद काला इससा acid का है और white है exhibition alkaline का है काला इससा acid का और white है अच्छा alkaline का तो हम ये जो किरिया है acid और alkaline body का acid और alkaline जब imbalance हो जाएगा अमल और चार तो बीमारिया आनी ही है चैया दुनिया कोई भी विवेक्ति हो जाए बीमारिया आनी ही है अमल और चार कम बढ़ती हो जाए तो अमल और चार कम बढ़ती हो जाएगा यहां पर यह लॉजिक बताएगे है